हाय दोस्तों, मेरा नाम है Parag Pal और आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं इंपॉर्टेंट इंडियन स्टैंडर्ड्स कोड्स के बारे में, जो आपको बिल्डिंग मटेरियल, फिर building construction, testing, loads and earthquake, ऐसे बहुत सारी चीज़ों के बारे में आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन देते हैं। तो जब भी आप किसी इंटरव्यू में जाते हो, बीइंग अ Civil Engineer, आपको ये सारी चीजें पता होनी चाहिए, ऐसा इंटरव्यू का मानना होता है। लेकिन मैं एक चीज आपको कहना चाहूंगा, आपको अगर ये कोड सारे आते हैं तो आप Civil Engineering में काफी अच्छे तरीके से आगे बढ़ सकते हैं। ठीक है, तो आज का वीडियो लास्ट तक देखना मत भूलिएगा। तो सबसे पहला कोड हम बात करेंगे, ऑब्वियसली मैं आपको IS code सारे जितने भी कोड मैं यहाँ पे लिखने वाला हूँ मैं उनके सामने IS specify करूंगा, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ नंबर लिख रहा हूँ। ठीक है, जैसे सबसे पहला कोड जो है मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ IS code 456, 456 हम जिसको कहते हैं। ये जो IS code है, this IS code referring to, मतलब ये किस रिलेटेड होता है, ये होता है प्लेन एंड रेनफोर्स कंक्रीट के बारे में। किसके बारे में होता है? Plain and reinforce concrete, okay, reinforced concrete के बारे में होता है। मतलब आपको आरसीसी का कंस्ट्रक्शन करना है, बीम डिजाइन करनी है, कॉलम डिजाइन करना है, ठीक, स्लैब डिजाइन करना है, limit state method, working stress method, इन सारी चीजों की जो इंफॉर्मेशन है, वर्किंग स्ट्रेस की थोड़ी सी इंफॉर्मेशन है, लेकिन लिमिट स्टेट की डिटेल इंफॉर्मेशन आपको इस कोड से मिलती है, जिसको हम हमेशा क्या कहते हैं, एलएसएम कहते हैं। ठीक है, नाउ दूसरा IS code जो है वो है IS, यहां पे मैं लिख रहा हूं IS code 269। इस IS code के बारे में आपको मैं बताना चाहूंगा, तीन IS code है ऐसे जो कि स्पेसिफिकेशन डिफाइन करते हैं। वो क्या-क्या डिफाइन करते हैं मैं आपको एक बार बताता हूं। IS code 269, IS code 8112, ठीक है, और IS code 12269। ये ऐसे तीन IS codes है जो आपको स्पेसिफिकेशन की इंफॉर्मेशन देते हैं। क्या इंफॉर्मेशन देते हैं? स्पेसिफिकेशन। ओके, आपको स्पेसिफिकेशन बताते हैं of ordinary Portland cement OPC, लेकिन इसके तीन ग्रेड्स है। जो 269 है वो आपको 33 ग्रेड के बारे में बताता है, 8112 जो है वो आपको 43 ग्रेड के बारे में बताता है, ठीक है, और 12269 जो है वो आपको 53 ग्रेड के बारे में बताता है।
ठीक है, you got my point. Now next IS code के बारे में हम जानेंगे जो कि है IS code 8041, which is IS code 8041। ठीक है, ये जो IS code है ये आपको इंफॉर्मेशन देता है रैपिड हार्डनिंग पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में। ठीक है, रैपिड हार्डनिंग पोर्टलैंड सीमेंट। ठीक है दोस्तों, वीडियो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है Parag Pal। ठीक है, तो दोस्तों प्लीज आप मेरे इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। ओके, और अगर आपको इस पूरे नोट्स, इस पूरे वीडियो के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप मेरे वेबसाइट के ऊपर जिसका नाम है www.civilnotes.com के ऊपर जाके आज ही बहुत सारी चीजें पढ़ सकते हो, डाउनलोड भी कर सकते हैं, वो भी फ्री में। सो दोस्तों, हम नेक्स्ट IS code के बारे में जानेंगे, वो है IS code 8042। ये जो IS code है ये आपको बताता है information about white Portland cement. Okay, white Portland, okay, white Portland cement के बारे में बताता है। फिर नेक्स्ट जो IS code है वो आपको बताता है 8043, ये आपको इंफॉर्मेशन देता है regarding hydrophobic Portland cement. Okay, right, hydrophobic Portland cement. Okay, now उसके बाद अगर हम बात करें दूसरे और IS codes के बारे में तो IS code 6452, अगर आपको इंटरव्यू में किसी ने पूछ लिया कि बताओ IS code 6452 किस क्या चीज के बारे में है, तो आपको बोलना है ये है आपका हाई एल्यूमिना सीमेंट के बारे में। किस बारे में है? हाई एल्यूमिना सीमेंट के बारे में। ठीक है, नेक्स्ट IS code की हम बात करते हैं, IS code 1489। अभी 1489 के दो पार्ट है, पार्ट 1 ठीक है, और IS 1489 का पार्ट 2। ठीक है, तो पार्ट 1 जो है ये पोजोलोना पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में बताता है और पार्ट 2 भी पोजोलोना पोर्टलैंड सीमेंट के बारे में ही बताता है, लेकिन इसके कैटेगरीज है। क्या लिखा मैंने, एक मिनट रुकिए, थोड़ा स्क्रॉल कर लेता हूं। ये बताता है Portland, okay, pozzolana सीमेंट। और ये जो है पार्ट वन, ये बताता है फ्लाई ऐश बेस्ड के बारे में, ठीक है। देखिए आपको, आपको आज तक पता था कि फ्लाई ऐश का सीमेंट आता है, लेकिन आपको ये नहीं पता था कि कौन सा IS code उसके लिए रेफर किया जाता है। देखिए ये सारे क्वेश्चन जो होते हैं ना दोस्तों, ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो आपको इन सबको प्रॉपर तरीके से पढ़ना बहुत जरूरी होता है, आपको ध्यान में रखना बहुत जरूरी होता है। नाउ जो दूसरा है सेकंड नंबर का पार्ट टू जो है, ये कैल्सिन क्ले बेस्ड होता है। ओके, कैल्सिन क्ले बेस्ड होता है। ओके, नाउ अभी हम बात करेंगे दोस्तों दूसरे <clears throat> IS code के बारे में, लेकिन उसके पहले प्लीज आप मेरे यूट्यूब चैनल और मेरे वेबसाइट को विजिट मत करना मत भूलिएगा, उसका नाम है Parag Pal, ठीक है, क्योंकि आपके सपोर्ट के से ही हम मैं आगे बढ़ता हूं और आशा करूंगा कि और अच्छे से अच्छे वीडियो डेली आपके लिए लेके आऊं, ठीक है। नाउ अभी हम बात करेंगे IS code, we are going to talk about IS code 383। IS code 383 ये जो है ये आपको इंफॉर्मेशन देता है coarse and fine aggregate from natural sources से। किसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है? Coarse, okay, coarse and fine aggregate, okay, from natural sources, okay. जो भी कोर्स और फाइन एग्रीगेट हमें नेचुरल सोर्स से मिलते हैं तो उसके बारे में IS code 383 आपको इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है। अभी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये क्वेश्चंस आपको इंटरव्यू में भी, आपको एसएससी के एग्जाम में भी पूछ सकते हैं। बताओ कि कौन सा ऐसा IS code है जो आपको स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट टेस्ट के बारे में बताता है, ठीक है, strength of concrete test, concrete test की जो स्ट्रेंथ होती है उसके बारे में कौन सा IS code आपको बताता है? वो IS code है दोस्तों IS code 516, ठीक है। नाउ अभी मैं आपको बताऊंगा, देखो ऐसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स होते हैं इस, इसी चैनल पे आपको मिलेंगे और एकदम करेक्ट इंफॉर्मेशन के साथ मिलेंगे, कोई यहाँ पे गलत इंफॉर्मेशन आपको कभी नहीं मिलेगी। नाउ मैं आपको नेक्स्ट वीडियो बताना चाहता हूँ, सॉरी नेक्स्ट वीडियो नहीं, नेक्स्ट IS code बताना चाहता हूँ। IS code 650, 650, IS code 650 जो है ये आपको स्पेसिफिकेशन देता है फॉर स्टैंडर्ड सैंड, जिसको हम इनोर कहते हैं, फॉर टेस्टिंग। क्या लिख रहा हूं मैं यहाँ पे? स्पेसिफिकेशन, ठीक है, स्पेसिफिकेशन और फॉर स्टैंडर्ड सैंड, जिसको आपको हम यूजुअली क्या कहते हैं, इनोर, ठीक है, फॉर टेस्टिंग, ठीक है। नाउ नेक्स्ट IS code के बारे में जानेंगे दोस्तों। IS code जो कि है 2386, ओके, जो IS code 2386 है ये आपको एग्रीगेट के टेस्ट बताता है, ठीक है, test of aggregates, test of aggregates, ठीक है, पार्ट 1 से लेके पार्ट 8 तक जितने भी 1 से 8 पार्ट्स है सारे इसी के आते हैं, 2386, जिसमें सारे एग्रीगेट की टेस्ट आती है, ठीक है। मैं आप सबको बताना चाहूंगा ये सारे IS code आप मेरे वेबसाइट से भी डायरेक्टली करके स्पेसिफिक जिनके स्टैंडर्ड्स है वहां से जाके डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। फिर हम बात करेंगे IS code two four, uh, uh, 2430 के बारे में, ठीक है। ये जो IS code है IS code 2430, ये आपको बताएगा sampling of aggregate for concrete, मतलब कंक्रीट बनाने के लिए कौन-कौन से सैंपल करने होते हैं। क्या बताता है? Sampling of aggregate for concrete, ठीक है। नाउ मैं आपको और इसके बारे में और बताऊंगा, लेकिन उसके पहले प्लीज दोस्तों आप इस चैनल, इस वीडियो के माध्यम से अगर आप खुश हैं तो प्लीज मेरे इस यूट्यूब चैनल और मेरी वेबसाइट को विजिट करना मत भूलिएगा। नाउ दोस्तों हम बात करेंगे नेक्स्ट IS code के बारे में, जो कि है IS code 5816, ठीक है। ये जो IS code है 5816, ये है splitting tensile strength of concrete. किसके बारे में? Splitting, okay, splitting tensile strength of concrete, ठीक है, इसके बारे में बताता है। नाउ हम नेक्स्ट इसके बारे में बात करेंगे, that is IS code 6461। ये IS code जो है ये आपको बताता है glossary, glossary, glossary of items related to the cement concrete, मतलब सीमेंट कंक्रीट के बारे में, ठीक है। हम यहाँ पे लिखेंगे glossary of items related to cement concrete, इसके 12 पार्ट है, 1 से लेके 12 पार्ट्स है इसके, ध्यान में रखिएगा। नाउ हम नेक्स्ट बात करेंगे वो है IS code 7320। अब ये जो IS code है 7320, ये आपको स्पेसिफिकेशन देता है स्लम्प टेस्ट एपरेटस के बारे में, ठीक है। किसके बारे में देता है? Specification, specification, okay, of concrete slump test apparatus, ठीक है। नाउ मैं नेक्स्ट, uh, IS code के बारे में बात करूंगा, IS code 10262, ठीक है। ये आपको गाइडलाइन प्रोवाइड करता है कंक्रीट मिक्स डिजाइन के बारे में। ये सबसे इंपॉर्टेंट IS code मैं बोलूंगा इंटरव्यू के लिए, जो आपको ध्यान में रखना है, ओके। ये प्रोवाइड करता है guideline, okay, for concrete mixed design के बारे में, ठीक है, कंक्रीट मिक्स डिजाइन के बारे में बताता है। नाउ अभी हम नेक्स्ट, अ, अ, जो हमारा IS code है उसके तरफ हम जाएंगे, वो है IS code 13311। इसके दो पार्ट हैं, IS code 13311। मैं बहुत बार इन लड़कों को पूछता हूं इसके बारे में, अगर मैं इंटरव्यू अगर लूंगा तो इसके बारे में हमेशा ही पूछूंगा। इसके दो पार्ट होते हैं, पार्ट 1 और पार्ट 2। पहला पार्ट जो होता है वो किसके बारे में होता है और दूसरा पार्ट किसके बारे में होता है, दोनों को कौन सी टेस्ट कहा जाता है। क्या आपको पता है non destructive testing of concrete किसे कहा जाता है? Non destructive testing of concrete, ये कौन कौन सी, कौन सी टेस्ट को कहा जाता है? तो ये दो टेस्ट को कहा जाता है। तो मैं यहाँ पे ग्रीन कलर से लिखना पसंद करूंगा। फर्स्ट है ultrasonic plus pulse, sorry ultrasonic pulse velocity test, और दूसरी जो होती है वो होती है रिबाउंड हैमर टेस्ट, ओके। तो इन दो टेस्ट होती है जिसको हम non destructive test of concrete कहलाते हैं, ठीक है, ये भूलना नहीं है दोस्तों। नाउ हम नेक्स्ट IS code की तरफ चलेंगे, ठीक है, जो कि है हमारा IS code 875, सबसे इंपॉर्टेंट IS code है। जिस जिसको पता नहीं है भाई साहब देख लो, इसके अलावा आपको कुछ नहीं आएगा।
ठीक है, अगर ये IS code आपको पता है तो मैं आपको बोलना चाहूँगा आप बहुत खुशनसीब है कि आपने काफ़ी अच्छे से इंजीनियरिंग की है। ठीक है, क्योंकि अगर ये IS code पता नहीं है तो बर्गर विदाउट चीज़ ऐसा काम यहाँ पे हो सकता है, pizza without cheese, pizza without paneer cheese, इस तरीके से paneer slices, everything like that हो सकता है। क्योंकि अगर बिल्डिंग बनाना है तो बिल्डिंग के ऊपर लोड डालने के लिए IS code 875 का यूज किया जाता है, समझे। सो, यहाँ पे IS code 875 जो है ये डिजाइन लोड्स के बारे में है। किसके बारे में? इसको थोड़ा बड़ा करता हूँ, I should highlight this one. Okay, ये है डिजाइन लोड्स के बारे में। ठीक है, अगर आप मेरा कोर्स करते हो तो आपको प्रॉपर डिजाइन लोड्स में सिखाऊँगा, जो कि इस IS code में एक्सक्लूड है, एक्सक्लूजिंग अर्थक्वेक लोड। इसमें अर्थक्वेक लोड नहीं आता है बस। ठीक है, क्या नहीं आता है? अर्थक्वेक्स लोड इसमें नहीं आता है। एक मिनट, कुछ गलत ही लिख दिया मैंने। ठीक है, तो कौन कौन से IS code है दोस्तों? इसके पाँच पार्ट होते हैं। ठीक है, पहला पार्ट इसमें मैं लिखता हूँ part number one, part number two, part number three, part number four और पार्ट नंबर फाइव। ठीक है, पाँच पार्ट है दोस्तों इसके। तो पहला पार्ट जो है वो मैं यहाँ पे लिखना पसंद करूँगा, वो है डेड लोड के बारे में। दूसरा पार्ट जो है वो है आपका लाइव लोड के बारे में। तीसरा पार्ट जो है वो है आपका विंड लोड के बारे में। चौथा पार्ट आपका है स्नो लोड के बारे में। पांचवा पार्ट जो है वो है आपका स्पेशियल लोड एंड, एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज ध्यान में रखिएगा, लोड कॉम्बिनेशन के बारे में। ठीक है, अगर आप इसके बारे में आपको और डिटेल में जानना है तो you can join my course. मेरा नंबर मैं यहाँ पे दे देता हूँ। ठीक है, ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है, सिर्फ व्हाट्सएप कीजिएगा तो यहाँ पे आपको, आप मेरे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। ठीक है, सो now next चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, what is a code required for earthquake. ठीक है, अर्थक्वेक के लिए, अर्थक्वेक के लिए कौन सा IS code use किया जाता है? तो वो होता है IS code 1893। और ये IS code आपको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है रिगार्डिंग अर्थक्वेक Okay, resistance design for structures, correct. Now अभी यहां पे आपको बात करना है the new code for all OPC 33, 43 and 53 and grade is. अभी जो हमने यहाँ पे जो पहले बताया था कि ये 33 और 43 ग्रेड के ये IS code से, ठीक है, 269, 1822, 12669। अभी इन सब का एक नया कोड आया है जो कौन सा है, that is IS code 269, okay, 2015, ठीक है। तो अगर आपको 33, 43 और 53 ग्रेड के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन जानना है तो आपको तीन कोड ढूंढने की जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ एक ही कोड ढूंढना है जिसमें आपको सारी चीजें मिल जाएगी। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आ-, मैं आशा करता हूं कि आपको मेरे इस यूट्यूब चैनल पे ये वीडियो काफी आपको अच्छी तरीके से प्रोत्साहित करेगा और जल्दी से जल्दी आप इस वेबसाइट पे चले जाइए। आज आपको इस वेबसाइट का इंपॉर्टेंस पता चलेगा और आज से ही आप इस वेबसाइट का यूज करना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि इस वेबसाइट के माध्यम से आपको इतनी ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलेगी कि आप building planning, building designing, civil engineering के सब्जेक्ट सारे चीजें यहीं से कर पाएंगे। तो दोस्तों thank you so much, have a nice day, bye bye.